इस वीडियो में आपको बताऊंगी ब्लाउज की बहुत ही सुंदर बैक नेक डिजाइन कैसे बना। देखिए मैंने ब्लाउज कट कर लिया है, साइज बता देती हूँ। ब्लाउज की लंबाई पंद्रह इंच ली है और देखिए ये मैं फोर्टी टू का बना रही हूँ, ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच लिया है। फोर्थ भाग आएगा टेन पॉइंट फाइव इंच और दो इंच का इसमें मार्जिन लिया है। आप कोई भी साइज़ का बनाते हैं दो इंच का मार्जिन ले लें। मेथड सेम रहेगा, आप किसी भी साइज में ये डिजाइन बना सकते हैं। मुड्डे मैंने फाइव पॉइंट फाइव इंच लिए हैं, शोल्डर सिक्स इंच लिया है। देखिए नीचे ये ब्लाउज है, ये अस्तर है, तो जो नेक का ड्राफ्ट है वो अस्तर पर कर लेते हैं। तो देखिए पहले हम शोल्डर से ले लेते हैं टू पॉइंट फाइव इंच और अभी लंबाई ले लेते हैं। मैं जो रख रही हूँ आप इससे कम ज़्यादा रख सकते हैं। जैसे मैंने इसको साढ़े दस इंच लिया है, तैयार में दस इंच आएगा। अभी ड्रॉ करते हैं। शोल्डर से सेम रहेगा, नीचे से हल्का सा ब्रॉड कर देंगे और इस तरीके से ये शेप आएगी। अभी इसी ड्राफ्ट पर कट कर देखिए इस तरीके से ये ड्राफ्ट रहेगा। इसी ड्राफ्ट को रख के कैनवास कट ये नीचे मैंने कैनवास ले लिया है और नेक के ड्राफ्ट को रख लिया है। सेम कट कर लेंगे, इसकी चौड़ाई एक इंच ले लेंगे। अभी सिलने का तरीका बताती हूँ। नीचे सीधा ब्लाउज रख दिया है, इसके ऊपर ये अस्तर रख लिया है। अभी जो कैनवास का ड्राफ्ट किया है इसको इसके ऊपर रख देंगे और नेक से यहाँ से लेके पूरा इसको स्टिच कर देंगे, नेक को कट कर देंगे, कमर में भी स्टिच डाल देंगे, फिर इसको पलट देंगे। देखिए जैसे मैंने बताया था नेक को मैंने स्टिच कर लिया है, जो नेक था ब्लाउज का कट कर लिया है, कमर में भी स्टिच डाल दिया है। अभी इसको पलट के इसकी फिनिशिंग दे देते। देखिए नेक की फिनिशिंग कंप्लीट हो चुकी है। अभी हम प्लेट डाल देते हैं। तो सेंटर से फोर इंच लेंगे और पाँच इंच लंबी प्लेट डाल। तो देखिए प्लेट भी कंप्लीट हो चुकी है। अभी हम इसमें डिज़ाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए जैसे कि ये हमारा सेंटर पॉइंट है, यहाँ पर आयरन किया था तो ये इस तरीके से सेंटर लाइन है। तो नेक को डबल फोल्ड करके सेंटर लाइन ले सकते हैं। सेंटर लाइन से आप दूसरी तरफ से इस तरीके से आप इसकी शेप दे देंगे और यहाँ पे जब आप इसको इस तरीके से दे देंगे तो यहाँ पे ये इस तरीके से गुलाई में आ जाएगी और ये यहाँ पे रहेगी। तो जो भी आपको ड्रॉ करना है यहाँ पे नीचे की तरफ ड्रॉ करना है सेंटर पार्ट से दूसरी साइड में। बता देती हूँ कितना इंच है। देखिए सवा दो इंच लेफ्ट साइड में आपको ये मार्किंग करनी है। तो इससे क्या है, इस तरीके की इसमें शेप आ जाएगी। जो मैंने कपड़ा लिया था उसको मैंने देखिए स्टिच करके पलट दिया है और इसमें से मैं दो इंच की लंबाई में पीस कट कर लूँगी। देखिए जैसे कि मैंने ये दो इंच की लंबाई में पीस कट कर लिया है। अब इस पीस से मैं डिजाइन दूंगी, तो उसके लिए आपको एक मोती भी लेना पड़ेगा। देखिए ये मैंने गोल्डन मोती ले लिया और सेम कलर का धागा ले लें। जिस कलर के आप ये डिजाइन बना रहे हैं उसी कलर का धागा लेके इस तरीके से बड़े-बड़े सिलाई डाल देंगे यहाँ पर।
और एक बटरफ्लाई हम यहाँ पे तैयार कर लेंगे इस तरीके से। धागे को खींच के यहाँ पे एक बार इस तरीके से टाँका लगा दें, मतलब अंटा लगा लें और फिर यहाँ पे इसको लॉक कर देंगे। और जो मोती लिया है इससे इसकी फिनिशिंग दे देंगे। देखिए इस तरीके से ये डिज़ाइन हमारे यहाँ पर दो तीन बार कम से कम धागे में से सुई में से निकालना है मोती को। इससे क्या हुआ, मजबूत हो जाएगा और टूटने का भी टेंशन नहीं रहेगा। और इसको यहाँ पे हम लॉक कर देंगे। देखिए इस तरीके की ये डिज़ाइन हमारी तैयार हो जाएगी। अब इन डिज़ाइनों को हम, मैंने सारी डिज़ाइनें तैयार कर ली हैं इसी तरीके से। अब इन डिज़ाइनों को हम शोल्डर से इस तरीके से अटैच करते हुए लाएंगे। मार्जिन छोड़ देंगे ऊपर, जो हमारा सिलाई मार्जिन रहेगा। मार्जिन छोड़ने के बाद और आधा इंच का ऊपर की तरफ गैप देते हुए इन ट्रायंगल को, ये जो बटरफ्लाई बनाई है इनको हम इस शेप में जो मार्किंग की है यहाँ तक अटैच कर लेंगे। आप या तो नीचे से भी ले जा सकते हो ऊपर की तरफ या ऊपर से नीचे की तरफ, आपकी चॉइस है, कैसे भी कर सकते हो। देखिए जैसे कि मैंने कमर से ही रख लिया है और यहाँ से हम इस डिज़ाइन को, बटरफ्लाई को इस तरीके से रख लें, क्योंकि यहाँ पे भी ये डिज़ाइन इस तो देखिए ये पूरा स्टिच हो चुका है और ये मैंने एक ग्रीन कलर की लेस ली है। तो देखिए एक लाइन तो मैं इस तरीके से नेक में यहाँ तक स्टिच कर दूंगी सेंटर तक, और एक थोड़ा गैप देके, और जो ये सा, ये वाली जो लाइन आएगी इसमें दोनों साइड हमारी ये लेस है इस तरीके से आ जाएगी, एक नेक की तरफ से आ जाएगी और दूसरी इस तरीके से। एक तरफ से स्टार्ट कर लेते हैं पहले लेफ्ट साइड। तो देखिए ये लेस मैंने कमर में भी एक लाइन स्टिच कर दी है और जैसे यहाँ पे की थी तो डबल स्टिच यहाँ पे डाल दी। तो आप देख रहे हैं कमर में भी लेस आ रही है और ये डिजाइन कितनी सुंदर लग रही है, बटरफ्लाई आ रही है बीच में और मोती आ रहा है। और इस साइड में आप देखेंगे तो डबल लाइन लेस की आ रही है, काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। तो आप इस आसान तरीके से सुंदर सी ब्लाउज की बैक नेक डिजाइन बना।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल subscribe करें। Thank you.